आप लोग नमक से परिचित हैं क्योंकि नमक का जो है हर दील पर तील उत्योंक्या जाता है घर में निगत रहके फोह्ती व हुना बहुत ही है ज़रूरी पडार्त है लेकिन जो नमक हम खाते हैं वह आते कहां से है यानि नमक कहा वंता है कि संवनदर कैसे होते हैं और संवनदर से बनाने कि लिए सबस्केपने चोटे बनाए जाते जिसको अपने खाजसा में तलाब अब यहाद मुस्कु पुहरीया भी कहा जाता है तो तलाव समंदर के पाणी को उस तलाब में भरा जाता है कि समंदर का पानी करना की मातरा छęt यो आप यह देख सकते है तो उसमें क्या के जाता है तो बहर करके जाने तो यह आप त्यहां उसको शुखने के छोट गया जाता है और वह सुखती है तीन से आठ दिन उसको लग जाते हैं तीन से आठ दिन उसको शुखने जाते हैं वाहिव मंदल में चले जाते हैं वाश बच जाते हैं नमक की माता अन्क कालिसियम कार्भुमेहे जयान यह जो अन noon के μέंट के साथ जो है रहता है यह यह मिट्टी बालू के साय तो फिर से उसको क्या किया जाता है मसीन के द्वारा उसको उठा करके दूसरे जगा ले जा करके उसको साफ किया जाता है सफाई करके उसमें केमिकल मिला करके जो है ना और उसको जो है ना पाइकेट में बढ़ करके मजार में भेज दिया जाता है उसको अपने लग क्या करते है उसी को solar salt production भी कहते है solar salt production समझ गये तो इस तरीके से नमक का खेती किया जाता है समंदर के किनारे इन्हीं सिर्फ समंदर के पानी से ही नमक बनाया जाता है यहां पर नमक का खेती होता है तो जब आप लोगों को करके आप देख सकते हैं या समंदर के पानी को देख सकते हैं यह कैसे नमकीन होते हैं समझे तब तक क्यों ही आप नहीं गया तक वीडियो के माधियम से देखिए और देखिए कैसे नमक तियार होता है अगर यह वीडियो हमारा आप लोगों को अच्छा लगा हो तो हमारे वी कर दो कि अजयर में